हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका संकल्प स्टडी पॉइंट में। तो दोस्तों आज फिर से वर्तनी पार्ट टू लेके हम आपके सामने आ चुके हैं। हिंदी रिवीजन सीरीज का आज फिर से पार्ट टू देखने को मिल रहा है। इसमें हम सभी चैप्टरों से संबंधित सभी क्वेश्चंस पे डिस्कस करने वाले हैं जो आगामी एग्जाम के लिए आपके काफ़ी महत्वपूर्ण सीरीज रहने वाला है। तो दोस्तों आज का जो क्वेश्चन है, इससे पहले हमने 57 क्वेश्चन करा चुके थे पार्ट वन में। अगर यदि आप लोगों ने नहीं देखा है तो आप लोग हिंदी का प्लेलिस्ट बना हुआ है उस पर जाके आप लोग दे सकते हैं। आज का जो क्वेश्चन है, प्रत्येक कथन का अपना एक संदर्भ होता है। अच्छा, संदर्भ की इसमें शुद्ध वर्तनी पूछ रहा है। तो दोस्तों संदर्भ की जो शुद्ध वर्तनी होती है वो हमारी ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। फिर बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, आधुनिक हिंदी गद्य का प्रादुर्भाव भारतेंदु से ही होता है। यानी कि दोस्तों इसमें जो हमारा प्रादुर्भाव है उसकी शुद्ध वर्तनी के बारे में बात कर रहा है। तो दोस्तों जो हिंदी की शुद्ध वर्तनी होती है प्रादुर्भाव की, वो हमारी ऑप्शन नंबर सी प्रादुर्भाव ऐसा होता है। फिर बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, हिमालय की उतंग चोटियां हमें बुलाती हैं। तो दोस्तों उतंग की इसमें शुद्ध वर्तनी पूछ रहा है, उतंग की शुद्ध वर्तनी ऑप्शन नंबर सी होगा। फिर बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, वैज्ञानिक अनुसंधान धार्मिक ग्रंथों की शिक्षा के प्रतिकूल है। इसमें दोस्तों हमें अनुसंधान का शुद्ध वर्तनी पूछता है। तो दोस्तों हमारा जो अनुसंधान का शुद्ध वर्तनी होता है वो हमारा ऑप्शन नंबर डी है। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, वे हिंदुस्तान एकेडमी के वार्षिक अधिवेशन में भाग लेने के लिए लखनऊ आए थे। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है वो हमारा ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, प्रधानमंत्री ने मंत्रिमंडल की बैठक की अध्यक्षता की। तो दोस्तों इसमें मंत्रिमंडल का हमें सही वर्तनी पूछा जाता है। तो दोस्तों मंत्रिमंडल का जो सही वर्तनी है वो हमारा ऑप्शन नंबर डी है। इसमें छोटी त्रि की जो मात्रा होती है, छोटी की मात्रा इसमें होती है, आप लोग ध्यान दीजिएगा क्योंकि मंत्रिमंडल हर कोई बड़ी की मात्रा के साथ लिखता है। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, वह इन सब तथ्यों से अनभिज्ञ है। अच्छा, इसमें अनभिज्ञ की शुद्ध वर्तनी के बारे में बात कर दिया है। तो दोस्तों जो अनभिज्ञ की शुद्ध वर्तनी होती है वो हमारा ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर यानी कि अनभिज्ञ होता है। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, स्वतंत्र स्वतंत्रता संग्राम में हजारों वीरों ने अपने प्राणों की आहुति दी। अच्छा, इसमें स्वतंत्रता की जो हमें शुद्ध वर्तनी के बारे में बात कर रहा है। तो दोस्तों जो हमारा स्वत स्वातंत्र यानी कि स्वातंत्र की जो शुद्ध वर्तनी होती है वो हमारी ऑप्शन नंबर डी है। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, भारतीय समाज का पुनरुद्धार शिक्षा के विकास से ही संभव है। तो दोस्तों इसमें जो पुनरुत्थान है, पुनरुत्थान की हमें शुद्ध वर्तनी के बारे में पूछा गया है। तो दोस्तों शुद्ध इसका जो होता है वो हमारा कौन सा है, पुनरुत्थान, यानी कि हमारा कौन सा हो गया ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। फिर बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, उन्हें स्नेह की असलियत सरिता मुख मुख मृदा से स्पष्ट झांक रही है। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है, इसमें जो हमारा अंतश्लीय जो का जो शुद्ध वर्तनी होता है वो हमारा ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, पश्चिमी देशों में निर्यात के लिए प्रतिद्वंदिता बढ़ती जा रही है। अच्छा, प्रतिद्वंदिता की इसमें हमें शुद्ध वर्तनी के बारे में पूछा गया है। तो दोस्तों जो प्रतिद्वंदिता की हमारी शुद्ध वर्तनी होती है वो हमारा ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, नायिका उद्ग्रीव रहकर दिन भर नायक की प्रतीक्षा करती है। तो दोस्तों उद्ग्रीव की शुद्ध वर्तनी के बारे में बात करी गई है। तो दोस्तों उद्ग्रीव का जो शुद्ध वर्तनी होता है वो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। बात करेंगे युधिष्ठिर सबसे बड़े पांडव थे। अच्छा, युधिष्ठिर की इसमें हमें शुद्ध वर्तनी के बारे में पूछा गया है। तो दोस्तों युधिष्ठिर का जो हमारा शुद्ध वर्तनी होता है वो हमारा ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। फिर बात करेंगे अनुशासन के अभाव में विद्यार्थियों में उच्छृंखलता आती है। तो दोस्तों इसमें उच्छृंखलता का शुद्ध रूप पूछा गया है। दोस्तों जो उच्छृंखलता का शुद्ध रूप है वो हमारा ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। फिर बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन 72 के बारे में। सभी देशवासियों को देश की समस्याओं के समाधान के लिए स्वयंमेव सन्नद्ध होना चाहिए। तो दोस्तों इसमें जो हमारा सन्नद्ध है इसका जो सही आंसर है दोस्तों वो हमारा कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, आजकल आयुर्वेदिक औषधियों की विश्वसनीयता बढ़ रही है। तो दोस्तों इसमें आयुर्वेदिक की शुद्ध वर्तनी के बारे में पूछ रहा है। तो हमारी जो आयुर्वेदिक की शुद्ध वर्तनी होती है वो हमारा ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, कृष्ण भक्ति काव्य में ऐसा बहुत कुछ है जो नित्य और अमितिक संप्रदायों कामों से संबंधित। अच्छा, जो इसमें नित्यिक है, नित्य निमित्तिक का जो शुद्ध वर्तनी पूछी गई है, अगर बात करेंगे तो दोस्तों नित्यिक ना होकर इसमें हमारा नैमित्तिक इसका सही आंसर होता है। फिर बात करेंगे दिन ब दिन रसायनों के अप्रत्याशित प्रभाव सामने आ रहे हैं। अच्छा, अप्रत्याशा अप्रत्याशित की इसमें शुद्ध वर्तनी पूछ रहा है। तो दोस्तों अप्रत्याशित ना होकर इसमें हमारा अप्रत्याशित इसका सही आंसर होता है। फिर बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, उपनिषदों को गीता का स्रोत कहा जाता है। तो दोस्तों इसमें स्रोत का जो शुद्धतम रूप है वो हमारा ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। फिर बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, पति पत्नी के जोड़े को दंपति कहा जाता है। अच्छा, दंपति को शुद्ध वर्तनी में कैसे लिखा जाता है? तो दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। बात करेंगे विकृत संवत ईस्वी सन से सत्तावन वर्ष आगे रहता है। तो दोस्तों इसमें जो संवत है, संवत के शुद्ध वर्तनी के बारे में बात किया गया है, जो हमारा ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। बात करेंगे अत्यधिक व्यवस्था से जीवन में नीरसता आ जाती है। तो दोस्तों इसमें अत्यधिक की हमें शुद्ध वर्तनी के बारे में पूछा गया है। तो दोस्तों अगर अत्यधिक अगर देखें तो कैसे लिखा जाएगा, ये हमारा ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। फिर बात करेंगे अंग प्रत्यारोपण के क्षेत्र में भारतीय शिल्प चिकित्सक पर्याप्त सफल रहे हैं। तो दोस्तों इसमें चिकित्सक की हमें शुद्ध वर्तनी के बारे में पूछा गया है। तो दोस्तों जो हमारे चिकित्सक की शुद्ध वर्तनी होती है वो हमारा चिकित्सक होता है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 81 के बारे में, संस्कृत संश्लिष्ट भाषा है। तो दोस्तों इसमें संश्लिष्ट की हमें शुद्ध वर्तनी के बारे में बताया गया है। अगर संश्लिष्ट की शुद्ध वर्तनी देखें तो हमारा ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होने वाला है। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, मंदाकिनी की जलधारा अजस्र रूप से प्रवाहित हो रही है। तो दोस्तों इसमें जो हमारा अजस्त्र बोलें या फिर हमारा अजस्र जो इसमें लिखा गया है, अगर इसकी बात करें जो शुद्ध वर्तनी होती है तो दोस्तों अजस्त्र इसका क्या होता है, शुद्धतम रूप होता है। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, सभी भारतीय गीता के महात्म्य से परिचित। अच्छा, इसमें महात्म्य का जो सही वर्तनी है उसके बारे में पूछ रहा है। तो दोस्तों इसमें जो महात्म्य का सही रूप है वो हमारा ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है। बात करेंगे शारीरिक आरोग्य के लिए प्रातः एक संध्याकालीन भ्रमण अत्यंत लाभप्रद माना गया है। तो दोस्तों आरोग्य के लिए जो इसमें शुद्ध वर्तनी का प्रयोग किया गया है वो हमारा ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। मदर टेरेसा का जीवन रोगियों की सेवा शुश्रूषा के लिए समर्पित था। तो दोस्तों में जो शुश्रूषा है इसकी जो संधि सही जो वर्तनी है उसके बारे में बात करता है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। ज्ञान का भंडार अथाह होता है। दोस्तों इसमें ज्ञान का जो शुद्धतम रूप है वो हमारा ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में, विज्ञान की देन है विश्लेषण, निर्व्यक्तता तथा तटस्थता। तो दोस्तों इसमें जो हमारी जो हमारी निर्व्यक्तता है उसकी सही वर्तनी के बारे में बात करता है। तो दोस्तों इसका जो सही वर्तनी होता है हमारा वो हमारा निर्व्यक्तता, ये हमारा इसका सही है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। बात करेंगे रोगी में उत्कट जिजीविषा थी। तो दोस्तों जिजीविषा का इसमें शुद्धतम रूप पूछा गया है। अगर बात करेंगे जिजीविषा के शुद्धतम रूप की तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। फिर बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, मैं तुम्हारे उज्जवल भविष्य की कामना करता हूँ। तो दोस्तों इसमें उज्जवल का शुद्धतम रूप पूछा गया है। अगर बात करें उज्जवल के शुद्धतम रूप की तो दोस्तों ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है, यानी कि दो आधे जो व और ल होता है। बात करेंगे पत्रकारांत से मेरे कथन का अभिप्राय आपसे मिलता है। तो दोस्तों हमारा जो प्रकारांतर है अगर इसकी बात करेंगे, अगर शुद्धतम रूप की बात करें तो दोस्तों इसका जो शुद्ध रूप है वो हमारा प्रकारांतर होता है। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, मनुष्य जिसको सामान्य समझता है उसकी सेवा में उसे आनंद प्राप्त करता है। तो दोस्तों अगर इसमें बात करें सामान्य की जो शुद्ध वर्तनी है। तो दोस्तों सामान्य न होकर हमारा क्या होता है, इसमें सम्मान्य होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। फिर बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, जहां आत्मीयता हो वहां विचार विनिमय में औपचारिकता नहीं होती है। अच्छा, इसमें जो औपचारिकता है इसको शुद्ध वर्तनी में देखने की बात कर रहा है। अगर बात करें तो औपचारिकता न होकर हमारी औपचारिकता इसका शुद्ध रूप है। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, दिन रात अध्ययन करके भी वह प्रथम श्रेणी प्राप्त न कर सका। तो दोस्तों इसमें अध्ययन का शुद्ध रूप पूछा गया है। अगर अध्ययन के शुद्ध रूप की बात करें तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। फिर बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में, दिनकर राष्ट्रीय भावधारा के ओजस्वी कवियों में अगर अग्रगण्य हैं। अगर इसमें अग्रगण्य की बात करेंगे, अग्रण्य की बात कर रहा है, तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होने वाला है वो हमारा अग्रगण्य इसका सही आंसर होता है। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, देश सेवा के मार्ग पर चलते हुए उन्होंने व्यक्ति व्यक्तित्व कष्टों की बिल्कुल परवाह नहीं की। तो दोस्तों इसमें जो हमारा व्यक्तिक है, व्यक्तिक को कैसे लिखा जाता है, इसमें व्यक्तिक लिखा गया है, तो इसमें जो व्यक्तिक है इसको कैसे लिखा जाता है ये हमसे पूछ रहा है। अगर बात करेंगे तो व्यक्तिक इसका बिल्कुल सही आंसर होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका सही रूप है। बात करेंगे दिए गए शब्दों में शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है। तो दोस्तों देखिए इसमें जो शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है वो हमारा अतिरंजित इसका सही आंसर है। फिर बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, दिए गए शब्दों में शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है वो हमारा ताम्र इसका सही आंसर हो जाएगा। बात करेंगे दिए गए शब्दों में शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है, तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 98 का जो आंसर रहने वाला है स्रोत इसका सही आंसर है। फिर बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, दिए गए शब्दों में अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द है। तो दोस्तों इसमें से जो अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द है वो हमारी प्रणाली है। प्रणाली ऐसे ना होकर हमारी कैसे होती है प्रणाली, बड़ी इसमें ई की मात्रा होती है। फिर बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, दिए गए शब्दों में अशुद्ध वर्तनी का चयन करें। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर हंड्रेड का जो हमारा सही आंसर रहने वाला है वो हमारा ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है, क्योंकि ये अशुद्ध रूप है, ऊंचाई में चंद्र बिंदु ना होकर ऊपर पर खाली एक बिंदु होता है इसके शीर्ष पर। अगर फिर बात करेंगे सही वर्तनी का चयन कीजिए, तो दोस्तों इसमें जो सही वर्तनी के चयन की बात करेंगे तो परीक्षा इसका सही वर्तनी है। फिर बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, शुद्ध शब्द क्या है। तो दोस्तों इसमें जो शुद्ध शब्द है वो हमारा ऑप्शन नंबर बी इसका शुद्ध शब्द है। फिर बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, सही वर्तनी छांटिए। तो दोस्तों इसमें जो ज्योत्सना है, ज्योत्सना की सही वर्तनी छांटनी है। तो दोस्तों हमारा जो ज्योत्सना का सही वर्तनी होता है वो हमारा ऑप्शन नंबर इसमें से लगभग सभी ही गलत हैं दोस्तों। अगर बात करें ज्योत्सना का, अगर शुद्ध रूप देखें तो हमारा ज्योत्सना ऐसे लिखा जाता है, आप लोग देखिएगा, इसको सुधार लीजिएगा, ज्योत आधा तो आधा सौ और ना। ज्योत्सना को दोस्तों ऐसे लिखा जाता है जो इसमें से किसी में भी देखने को नहीं मिल पा रहा है, यानी कि आधा जो ही यो, आधा तो, आधा सौ और ना, ज्योत्सना का शुद्ध रूप ये होता है। फिर बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है? तो दोस्तों जो इसमें से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है वो हमारा ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। फिर बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, शुद्ध शब्द कौन सा है? तो दोस्तों इसमें से सच्चिदानंद का हमें शुद्ध वर्तनी की बात करता है तो इसमें सच्चिदानंद हमारा इसका सही आंसर होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका क्या है हमारा सही आंसर है। अगर बात करेंगे दोस्तों आज के इस रिवीजन सीरीज़ के बारे में, तो हमने लगभग जो हमारे वर्तनी से संबंधित जितने भी क्वेश्चन बनते थे हमने उन सभी क्वेश्चनों के बारे में डिस्कस किया, उन सभी क्वेश्चनों के क्वेश्चन आंसरिंग आपके साथ शेयर करी। आगे भी हमारे जितने भी हिंदी के चैप्टर हैं, हम चैप्टर वाइज आपके साथ जितने भी क्वेश्चन हमारे बनते हैं उन सभी क्वेश्चनों के बारे में डिस्कस करेंगे। यदि अगर आप लोगों को ये सीरीज पसंद आ रही हो तो आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ चैनल को जरूर शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। धन्यवाद।